आज हम बनाएंगे विंटर स्पेशल सबको पसंद आने वाली मार्केट स्टाइल पफ पैटीज, ढेरों परतों वाली खस्ता पफ पैटीज। मटर का सीजन है, एक बार बनाना तो बनता है। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम मटर का दाना निकाल के अच्छे से धो के रख लिए हैं। इधर लिए हैं 2 कप मैदा, हाफ टी स्पून अजवाइन, हाफ टी स्पून नमक, 3 टेबल स्पून तेल डाल के अच्छे से मिक्स करके कड़ा डो तैयार करके हम ढक के रख देंगे 10 मिनट के लिए। इधर जो मटर का दाना निकाल के रखे हैं, 1 टेबल स्पून तेल डाल के और लो टू मीडियम पे 2 मिनट भूनेंगे, जिससे इसका कच्चापन निकल जाए। और ठंडा होने के बाद इसको हम पीस लेंगे ग्राइंडर जार में रख के। वापस उसी पैन में हम तेल डाल के 2 टेबल स्पून, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टीस्पून आमचूर पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, चिली फ्लेक्स और हम यहाँ पे डाले हैं 1 टेबल स्पून धनिया और सौंफ का दरदरा किया हुआ पाउडर। और सबको कुछ सेकेंड भूनने के बाद 1 टेबल स्पून चना का बेसन डाल के उसको भी भूनेंगे। अब जो मटर हम पीस के रखे हैं उसको डाल के 1 मिनट मसाले के साथ भून के ठंडा होने के लिए रख देंगे। जो आटा हम गूंदे हैं उसका 6 बॉल्स बनाए हैं। इधर 1 टेबल स्पून मैदा डाल के तेल डाल के हम इसका घोल पेस्ट बनाएंगे। 6 रोटी हम बेलेंगे। रोटी साइज का हम बॉल्स लिए हैं। रोटी से थोड़ा सा हम इसको छोटा रखेंगे। इसी तरह से जो हम पेस्ट बनाए हैं मैदा का, तो रोटी पर पूरे अच्छे से लगा करके मैदा छिड़क के दूसरी रोटी रखेंगे। इस पर से भी पेस्ट लगा करके मैदा छिड़क के तीसरी रोटी। इसी तरह से जो 6 रोटी हम बेले हैं सारे को एक दूसरे से चिपका के हम अच्छे से इस तरह से हाथ से प्रेस दे के अब इसको हम लास्ट में भी इस तरह से पेस्ट लगा के मैदा छिड़क के आप इसका रोल अच्छे से प्रेस दे के कर लें इस तरह से। तो हम अच्छे से इसका रोल बना लिए हैं। हाथ से प्रेस दे के इस तरह से चिकना कर लेंगे और तेज़ नाइफ से साइड से कट करके हम रोटी से थोड़ी सी छोटी इसका हम कट करेंगे, जैसे हम पूरी बेलते हैं। जो स्टफिंग है मटर का डाल के इस तरह से सील कर दें हाथ से और फोक से इस तरह से चिपका दें। तो आप देख सकते हैं कितना परत है। जिस साइड से आपको परत दिख रहा है उसी साइड से आप चपटा करें और चपटा करके इसको हम बेल के और रेक्टेंगल आकार का हम इसका शेप देंगे। और जो स्टफिंग है डाल के हाथ से चिपका के इसको भी हम फोक से चिपका देंगे। इस शेप का हम बनाए हैं। तो आप देख सकते हैं कितना सारा परत दिख रहा है। इधर चूल्हे पे तेल गरम है, लो टू मीडियम पर इसे हम फ्राई करेंगे। कोई जल्दीबाजी नहीं करनी है फ्राई करने में, नहीं तो ऊपर से ब्राउन दिखेगा, अंदर से कच्चा रहेगा। तो सारे को हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे।
तो हम सारे को फ्राई कर लिए हैं। आप इसे टोमेटो केचप, धनिया की चटनी के साथ सर्व करें। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। आप इसे बच्चे को लंच बॉक्स, शाम के स्नैक्स में भी दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, छोटी सी रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ।